दोस्तों आपने प्याच तो काटी होगी लेकिन आपको प्याच काटते समय आसू तो आए होगे लेकिन मैं आपको एक ऐसा फेक्ट बताऊंगा कि आपको प्याच काटते समय आसू नहीं आएंगे आप प्याच काटते समय चिंगम खाईए आपको एक भी आसू नहीं आएगा दोस्तों किया आपको पता है कि एक कॉंक रोच की गर्दन कटने के बाद भी वो 9 दिनों तक जिन्दा रह सकता है लेकिन वो भूँख के कारण उसकी मौत हो जाती है दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और हाँ कमेंट करना मत भूँखे